मोस्टली बिगिनर फोटोग्राफर्स अपनी इमेज के अंदर लाइट को बैलेंस करते करते थक जाते हैं। कभी लाइट ज़्यादा हो जाती है, कभी लाइट डार्क हो जाती है, कभी इमेज शेकी होती है, तो कभी इमेजेस के अंदर ग्रेन्स आ जाते हैं। तो इसका बहुत ही इजी सॉल्यूशन है, वो है exposure triangle. Exposure triangle एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो कि हर फोटोग्राफर के लिए समझना ज़रूरी होता है। अगर कोई भी फोटोग्राफर इस Exposure Triangle को समझ लेता है तो वो अपनी इमेजेस के अंदर एक बहुत बड़ा चेंज ला सकता है। अगर आप Exposure Triangle समझ लेते हैं तो आपको एक अच्छा फोटोग्राफर बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो मेरा नाम है Tayyab Iqbal, I am a professional photographer. तो आप भी photography और एडिटिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। Exposure Triangle के अंदर तीन चीज़ें होती हैं, aperture, shutter speed और ISO। इन तीनों के ऊपर अलग-अलग मैं एक डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूँ, वो भी आप जाकर देख सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट एक बात ये भी करेंगे कि एक Exposure Triangle को यूज़ करते हुए एक आइडियल सेटिंग्स क्या होनी चाहिए। ये तीनों एलिमेंट्स ऐसे हैं कि ये तीनों एलिमेंट्स मिलकर आपको हेल्प करते हैं कि आपकी इमेज के अंदर एक बैलेंस लाइट हो और आपकी इमेज शार्प हो और आपका बैकग्राउंड वो भी एक अच्छा ब्लर हो। सबसे पहले हम बात करते हैं aperture की। तो aperture के थ्रू लाइट camera के अंदर एंटर होती है और aperture का काम ये होता है कि वो आपके camera के अंदर कितनी लाइट को एंटर करेगा, और सेकंड इसका काम ये होता है कि ये बैकग्राउंड को आपके कितना ब्लर करेगा। तो aperture वर्क कैसे करता है कि आप जितनी aperture की वैल्यू यानी एफ स्टॉप पॉइंट को आप जितना डाउन करते जाएंगे उतनी ही आपकी इमेज के अंदर लाइट इंक्रीज़ होती जाएगी और उतना ही आपका बैकग्राउंड जो है वो ब्लर होता जाएगा, क्योंकि आपका aperture ओपन हो रहा है। जो मीन्स के एफ वन पॉइंट एट या एफ टू पॉइंट एट के ऊपर आप शूट कर रहे हैं तो आपका जो सब्जेक्ट है वो फुली शार्प होगा और बैकग्राउंड आपका उतना ही ज़्यादा ब्लर होगा और आपकी इमेज के अंदर लाइट भी होगी। तो यहाँ पर आपकी शार्पनेस की तो प्रॉब्लम सॉल्व होगी। और अगर आप aperture की वैल्यू को यानी एफ वैल्यू को आप इंक्रीज़ करते हैं तो जब आप इंक्रीज़ कर रहे होते हैं तो इंक्रीज़ करते हुए आपका aperture बंद हो रहा होता है, तो aperture के बंद होने की वजह से आपकी इमेज के अंदर लाइट भी कम होना शुरू हो जाती है और उसके बाद आपकी इमेज के बैकग्राउंड भी ब्लर भी कम होना शुरू हो जाता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस aperture को किस तरह से यूज़ कर, करना, करना चाहते हैं, कि आप बैकग्राउंड में कितना ब्लर चाह रहे हैं, आप इमेज में लाइट कितनी चाह रहे हैं, तो उसके हिसाब से आप अपनी इमेजेस का aperture को सेट कर सकते हैं। तो सेकंड है हमारी shutter speed. शटर हमारा कैमरे के सेंसर के सामने होता है और शटर हमारा ये डिसाइड करता है कि camera के अंदर आपकी इमेज के अंदर लाइट कितनी देर तक एंटर होगी।
तो जितनी देर के लिए आपका शटर ओपन होता है उतनी ही लाइट उसके अंदर एंटर होगी। जितनी शटर जितनी देर के लिए ओपन होता है उसके सामने जो भी मूवमेंट उतनी देर के अंदर आ जाता है वो उसको कैप्चर कर लेता है। और shutter speed लाइट को ऐसे कंट्रोल करता है कि जितनी shutter speed आपकी इंक्रीज़ होती जाती है उस shutter speed के इंक्रीज़ होने की वजह से आपकी इमेज के अंदर लाइट कम होती रहती है, क्योंकि shutter speed के तेज़ होने की वजह से लाइट को camera के अंदर एंटर होने का टाइम बहुत कम मिल रहा होता है, जिसकी वजह से आपकी इमेज के अंदर लाइट कम होना शुरू हो जाती है। जैसे कि आप one by two hundred, one by four hundred, one by five hundred, one by eight hundred, तो ये हाई shutter speed उस वक्त यूज़ की जाती है जब कोई मूविंग सब्जेक्ट हो या कोई फास्ट रेसिंग कार हो या कोई भी इस तरह का मूविंग सब्जेक्ट है, तो उसको एक फ्रीज मोमेंट में लाने के लिए आप हाई shutter speed का यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से आपकी इमेज के अंदर शेक भी नहीं आता और आपकी इमेज फुली फोकस्ड और शार्प होती है। shutter speed बहुत मैटर करती है कि आप ऐसी shutter speed रखें कि अगर आपका हाथ हल्का सा शेक भी हो रहा है इमेज बनाते हुए तो वो आपकी इमेज में शेक ना आए और आपकी इमेज ब्लर ना हो और आपकी इमेज फुली फोकस्ड आए। तो यहाँ आपकी शेकी इमेजेस वाली प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई है कि वो हम shutter speed को कंट्रोल करके अपनी इमेजेस को शार्प और फोकस्ड कर सकते हैं। और इसके ऑपोजिट जैसे ही आप shutter speed को डाउन करना शुरू करते हैं तो जितनी shutter speed डाउन होती जाती है one by hundred, one by fifty, one by thirty, तो जितनी आपकी shutter speed डाउन होती रहती है तो shutter speed के डाउन होने की वजह से ये होता है कि आपकी इमेज के अंदर लाइट ज़्यादा आना शुरू हो जाती है, क्योंकि शटर आपका ज़्यादा देर तक ओपन रहता है तो उसके अंदर लाइट ज़्यादा आती रहती है। जितनी देर के लिए शटर आपका वो ओपन रहेगा वो उस मोमेंट को कैप्चर कर लेगा। Low shutter speed mostly light painting, एक लॉन्ग exposure photography के अंदर जो है ना वो यूज़ किया जाता है। तो थर्ड है हमारे कैमरे की ISO. ISO हमारे कैमरे की आर्टिफिशियल लाइट होती है जो कि कैमरे के अंदर ख़ुद से लाइट को जनरेट करती है। इसमें एक बहुत ही अहम बात जो आपके लिए समझना ज़रूरी है exposure triangle के अंदर कि aperture और shutter speed जो लाइट camera के अंदर आपकी इमेज के अंदर एंटर करते हैं वो लाइट नेचुरल लाइट या इन्वायरमेंट के अंदर जो लाइट मौजूद होती है वो उस लाइट को एंटर करते हैं। लेकिन ISO एक ऐसी लाइट है जो ख़ुद से आर्टिफिशियल लाइट को जनरेट करता है इमेज के अंदर। ये एक दोनों की लाइट के अंदर डिफरेंस है। और अब इस ISO को किस वक्त हम यूज़ करते हैं कि हमारा ये ISO का यूज़ उस वक्त होता है कि जिस वक्त आप अपनी aperture की वैल्यू को और shutter speed की वैल्यू को अपने एक आइडियल, अपने शूट और अपनी इमेज के एतबार से, अपनी इमेज के हिसाब से आप उसको सेट कर लेते हैं, लेकिन फिर भी आपको लगता है कि इमेज के अंदर लाइट अभी भी कम है, तो आप ये करते हैं कि फिर आप ISO के ज़रिए से आप अपनी इमेज के अंदर लाइट को इंक्रीज़ करते हैं। लेकिन आप इस बात का ध्यान रखें कि ये ISO आपको एक लिमिट में यूज़ करनी है, क्योंकि ये एक आर्टिफिशियल लाइट है और आर्टिफिशियल चीज़ों का आपको पता है कि नुकसान भी होता है। तो इसलिए हमने ISO को एक लिमिट के अंदर यूज़ करना है, क्योंकि अगर हम उस लिमिट से ज़्यादा इसको यूज़ करेंगे तो आपकी इमेज के अंदर ग्रेन्स आ सकते हैं। तो ISO को एक लिमिट में यूज़ करने से आप अपनी इमेज के ग्रेन्स को ख़त्म कर सकते हैं, तो आपकी ग्रेन्स वाली प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई है। लास्ट में हमारी एक प्रो टिप कि हम Exposure Triangle की एक आइडियल सेटिंग क्या रख सकते हैं। तो इसके अंदर हम ये करते हैं कि हम जिस भी लोकेशन पर जाएं शूट करने के लिए, आप अपनी उस लोकेशन पे जाके सबसे पहले आप अपने कैमरे के aperture को एडजस्ट करें कि जिस aperture पे आप शूट करना चाह रहे हैं, 1.8, 2.8, जिस भी aperture पे आप शूट करना चाह रहे हैं, आप उस aperture को आप सेट कर लें कि आप बैकग्राउंड पे डेप्थ चाहते हैं या डेप्थ नहीं चाहते, जैसा भी आप शूट चाह रहे हैं तो आप अपने aperture को उस हिसाब से सबसे पहले सेट कर लें। अगर आपका सब्जेक्ट मूवमेंट के अंदर नहीं है तो अगर आप एक स्टिल photography कर रहे हैं, अब 125 आपके लिए एक अच्छी shutter speed है जिसके ऊपर आप शूट कर सकते हैं। और अगर आपका मूविंग के अंदर है तो आप अपने उसके शूट के, अपने सिनेरियो के अकॉर्डिंग आप अपनी shutter speed को एडजस्ट कर सकते हैं। तो इन दोनों को एडजस्ट करने के बाद आप लास्ट के अंदर ISO को एडजस्ट करेंगे कि आपको अगर ISO इंक्रीज़ करने की या डिक्रीज़ करने की ज़रूरत है तो आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो आप इस तरह से स्टेप बाय स्टेप अगर Exposure Triangle को सेट करेंगे, आप बहुत ही जल्दी अपने Exposure Triangle की सेटिंग्स को कर सकते हैं। अब ये सुनने में तो Exposure Triangle थोड़ा सा आपको मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन ये बहुत ही ईजी है। अगर आप इसकी डेली प्रैक्टिस करते हैं तो प्रैक्टिस करने से आपकी ये स्किल इतनी इन्हेंस हो जाएगी जो कि आपको बिगिनर से प्रो लेवल तक ले जाएगी। तो आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और जो भी आपका कोई सवाल हो वो भी आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, या आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं, और इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, because your subscribe button click is our motivation. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।